हेलो दोस्तों देटनर उसमें आप लोग का स्वागते और दोस्तों हम आचुके हैं फाइनली हमारे घर वापस मुंबई और जो चाइना की जो मेरी ट्रिप थी और इस ट्रिप में जो आप लोग ने मुझे सपोर्ट किया है मैं आज तक क्या जिन्दगी वरतक उसका एहसान जो नहीं बूल सकता हूँ और दोस्तों हमारा जो रेड्मी नोडिट प्रो का जो अन्बॉक्सिंग वाले वीडियो था वो 1.3 मिलियन व्यूस क्रॉस कर लिया है यह सब आपके प्यारों सपोर्ट से तो बहुत बर शुक्रिया आज दोस्तों है गनेश चतूरती मेरी तरफ से आप सभी लोगों को बहुत बहुत मुबारक बात अभी तो शुरू हुआ है अभी तो और बहुत चलेगा यह महराश में तो वैसे काफी दूम दम से मनाया जाता है मैं खुद देखता हूँ मुझे अच्छा लगता है तो बस फेस्टीवल है छुटी भी है खुशिया मन बहुत सार एंबॉक्सिंग होगी यह हफता बहुत गरम होने वाला है तो बहुत मजाएगा विडियो पसन है की दोस्तों तो लाइक करना और फड़ा वट से आज की टेक्टूश शुरू करते हैं तो पहले कबर की बात करते हैं यहाँ पर किस से हमारे चंद्रियान 2 से दोस उससे जो विक्रम जो लैंडर है वो सेपरेट हो गया है जी हां तो मतलब अभी वह बहुत जल्दी ही लैंड होने वाला है 7th September को वैसे वो लैंड हो जाएगा अब जो विक्रम है न दोस्तों यह 1471 kg का है बहुत वज़न इसमें और उसके अंदर होगा परग्यान रोवर जो बहुत excited है कि देखने के लिए और वैसे वही location पर 5 सल बाद NASA वहां से अपने खुद के भी astronauts बेजेगा जो US उसकी प्लानिंग में लगा हुआ है 978 क्रोट का दोस्तों यह चंजरेन 2 है जो दिन पर दिन progress कर रहा है और सुन के मुझे इतना अच्छा लग रहा है कि मैं आपस से क्या बताओ मैं बहुत excited हूँ दोस्तों देखते हैं कि 7th September को क्या होता है मैं जरू से आपको उसके बार में update कर दूँगा वैसे है पर दोस्तों एक update दिन रहता हूँ कि मेरे पास Vivo Z1X जब मैं चायना की आता न तब से आगे पड़ा हुआ है Motorola का भी phone वहाँ पर आगे पड़ा हुआ है उस पर और अच्छी का सी वीडियो बनेगी तो इसकी वीडियो पहले कल सुबह मिलेगी थोड़ अच्छी होगी और उसके बाद फिर Motorola वाला वीडियो आएगा तो जरू से श्टेटिन करना दोस्तों Vivo Z1X अच्छा लग रहा है क यामरा बहुत अच्छा है तो कल उसके बारे में जनकरी मिल जाएगी तो यहाँ पर अगर दोस्तों आपके पास Apple MacBook Pro है सब्टेमबर 2015 के बाद और फरवरी 2017 के पहले वाला यह वाला जो मॉडल लंबर है तो आगर कहीं पर भी फ्लाइट में ट्रेवल करने की प्लानिंग कर है चाहिए वो एर इंडिया हो या कोई भी दूसरी फ्लाइट हो अभी फिलालते हो एर इंडिया नहीं यहाँ पर नोटीस मारा है तो आप उसको नहीं लेकर जा सकते ध्यान से सुनियेगा दोस्तों आपको नुक्सान हो जाएगा और बहुत लंबा धक्का होगा क्योंकि हम तो मत लेगे जाना वरना आपको बड़ा नुक्सान होगा तो यहाँ पर दोस्तों एटल की तरफ से खवर आ रही है और जब मैंने यह खवर पढ़ा ना तो मेरे दिमाग में कहवत आ गए और वो है लातों की बूद्व हातों से नहीं मानते हैं आपको तो पता ही होगा ना अपना जो इंटरनेट टीवी बॉक्स था ना जो 2017 में आया था जो 500 रुपी की प्राइस पर आया था इसमें जो सारे OTT एप सर्विसस है जो नेटफ्लिक्स एमाजन प्राइब सब आप इंटरनेट से जो वो देख सकते हैं अब इसको एटल ले घटागे 2269 डुपीस कर दि बेंका तो देखो प्राइस आदे से कम करता है कि इसको पता है जी ओ फाइवर आने वाला है इन लोगों के सथ सही है क्योंकि जो नहीं था साया था और आज हम इनका खूनुशएंगे आज हम इनका खूनुशेंगे तो एपल की तरफ से खाबर आ रही है और आईफोन 11 10 सब September को जो वो launch हो जाएगे पहले तो US में जाएगे उसके बाद हमें इंडिया में भी तेखने को मिलेंगे हाँ मिलेंगे मिलेंगे इंटेंशन मतलों बरबात नहीं हुआ हो आएगा पता नहीं कितनी प्रैस पर रहेगा लेकिन आएगा अब बताया था रहे दोस्तों कि 20 September से वो 2019 वाला के 20 September से आपकी केडिनिया बेचना शुरू होने वाली है ऐसा आया था तो मैं सोचा खराब जोकता सोरी तो यहां पर दोस्तों शाओमी की तरफ से ख़बर आ रहे है और दोस्तों शाओमी रेड्मी नोटेट सीरीज चायने के इंदर जब यह लॉंच और जब सब्सक्राइस निकल गया है और उसके लावा 64 Megapixel camera अंडर 15,000 इंपॉसिबल साथ में दोस्तों मैं मानता हूं बहुत सारी चीज़े कंप्रोमेस की गई है आई-पेस डिस्प्ले डिस्प्ले रियर कैमरा है थोड़ा कॉस्ट कडिंग तो करेंगे ने तो यह लोग बरबाद हो रहा है मतलब देखेंगे liquid cooling के जब उन्होंने बात करें थी तो इसमें आपको copper heat pipe भी जो वो दिखाई दे रहे है इसका मतलब obviously liquid cooling आपको मिलता है hybrid slot देख रहा है दिल पर पत्थर रखके वो रहा हो सकता है इंडिया में हो जाए dedicated नीचे देखेंगे अलग से आपको type C port 3 3.5 jack camera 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 के सब कुछ setup आपको दिखाई दे रहे बस एक चीज़ है यहाँ पर दोस्तों इसमें आपको एक अलग से qualcomm का charging का hardware भी मिल रहा है मतलब कोई charge का भी support दिया है however media tech processor तो वह pump express तो मिलेगा लेकिन दूसरा भी आपको qualcomm का quick charge भी मिल रहा है तो अच्छी तरीकी से आप पहले अगर आ जाना तो थमाल हो जाएगा तो यहां पर दोस्तों Samsung की तरफ से खाबर आ रही है Samsung Galaxy A90 जी हां यहां पर अभी इसका पूरा retail box जो वह leak होकर आ चुका है और पीछे का भी part आ गया भार उसका मतलब उसकी specs भी जो सामने निकल कर आ चुकी है अब जो Galaxy A90 5G है यह कभी launch होगा कितना जल्दी launch होगा यह नहीं पता लेगी न आपको इसमें 5G मिलेगा जो पहला Samsung का A-Series वाला phone होगा जो 5G के साथ मा हैगा जिसमें आप देखेंगे 6.7 inch की Full HD Plus की आपको एक Super AMOLED डिस्पें मिलेगी काफी बड़ी से डिस्पें इंफिनिटी यू वाले डिस इंडिया में कितना जल्दी आएगा क्योंकि अभी तरह इंडिया में तो 5G आया नहीं वैसे M30S आ रहा है दोस्तों बहुत मजा आने वाले यह phone काफी exciting होगा 15-20 के इंदर इसकी प्राइस होगी आएगा मैं आपको इसके बारे में बता दूँगा तो यहाँ पर दूस्तों जो आये ते इसमें किरीन कितना 970 था फिर अभी P30 और Mate 20 वगरा जो आये ते इसमें किरीन 980 था और अब दोस्तों आपको Mate 30 जो मिलेगे इसमें किरीन 990 होगा यह खुद हुआवे नहीं ऑफिशिल किया था बहुत ही तगड़े स्मार्टफोन होगे 19 सप्टेम्बर को जव यहां पर काड़ देता हूँ आप जाके देख लेना डिस्किप्शन के अंदर भी आइट कर दूगा देख लेना मतलब आप बहुत चीश मिस कर देगा अगर आपने नहीं देखा है एक ऐसा और नया स्मार्टफोन आने वाला है जो XT का सक्सेसर बनके आएगा मैं आपको ब पोश्ट दुवारा इसके स्पेक्स निकल कर आचुक है अभी सेही 6.4 इंच की फूल एश्टी प्लस की इसमें आपको एक एमलेट डिस्क में मिलीगी स्नैप डेगन 730 जी वाला प्रोसेसर होगा इसमें भी 64 मेगा पिसल के साथ में कोर्ट के अमेरे का सैट अप होगा 32 अभी तक तो वह 20W प्रोवाइड करे थे यह 30W का होगा अभी दोस्तों यह किसी ने पोश्ट किया अभी कंफर्म नहीं कि यह वाकर में ऐसा होगा लेकिन हां XT2 Pro आएगा वो ऑविसली इससे भी आपको और बेटर देखने को मिलेगा तो कुछ इस तरगी के लिए 780G उस किया था कि भाई वो प्लेश्टोर के अंदर एक और ऑप्शन एड करेगा पर्चेस का इंडिया में और वो है UPI और UPI में पता है इंडिया में बहुत चलता है यूनिफाइट पेमेंट इंटरफेस बहुत कंविनिट होता है मोबाइल नमबर से ही शिक डिजिट कोड ड आप लो UPI से ही आप राइक पर्चेस कर सकते हैं बहुत ही कूल हो गया बहुत ही इजी हो गया वैसे मैं करता रहता हूं कि आप Google से पर्चेस करते हैं तो UPI ले लिजिए और और भी आसानी से पर्चेस कर दीजिए क्या आपको बताया जाए कि अभी तक का जितने भी करें मैं से आप लोगों के लिए डेली टेक नूस लाता रहूंगा आप लोगों को ऐसे ही अपड़ेट करता रहूंगा मिलते हैं आप से क्लिवडों में एक डेवडों के साथ तिल देन वे ग्रेट डे एंड ऑल्वेस कीप स्पालिए